हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? आ गए जल्दी से फटाफट कमेंट करके बता दो कि आप जुड़ चुके हो। बहुत से बच्चों के कमेंट आते हैं, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर मेरा सवाल बताइए, आप मेरा सवाल क्यों नहीं बताते हैं, आखिर कौन सी दुश्मनी है हमसे? तो भैया हो बाबू हो, आपसे कोई दुश्मनी नहीं है। चलिए आपके सवाल हम लेकर के आ गए हैं। देखिए इस तरह से बच्चे बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास करते हैं। आप हमारे स्क्रीन पे आ जाओ, बिल्कुल जाना नहीं कहीं पर, बस हम आपको तुरंत सवाल दिखा रहे हैं। ये देखो इस तरह से आप देख सकते हो। आ, ये बहुत से बच्चों ने कमेंट किया है, गोलू राज ने कमेंट किया है कि जीरो और दो के बीच में तीन परिमेय संख्या बताइए, माइनस दो माइनस पाँच के बीच में। दीपक सिंह जानना चाहते हैं सात परिमेय संख्या। इधर अगर आप नीचे देख पा रहे हो तो नीचे भी आपको इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो बहुत सारे कमेंट्स बच्चों के आते हैं हमारे पास में, आ, और हम उसे क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि आपको हल करवाएं। चलिए फिर आपको सवाल पे लेके चलते हैं। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, कह रहा है कि एक बटा दो हुआ एक बटा तीन के बीच में दो परिमेय संख्या निकालिए। ये क्या करना है आपको, हल करके निकालना है। बहुत ही आसान है, सिंपल सा है। देखो कैसे, यहाँ पे ज़रा थोड़ा सा समझने की आप लोग कोशिश करो। सबसे पहले हमें उन दोनों फ्रैक्शन को नीचे लिख लेना, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख के रखा हुआ है। इसके बाद क्या करेंगे साथियों, इनके सबसे पहले हर देखते हैं बराबर है कि नहीं बराबर है। इसका हर दो है, इसका क्या है तीन है। तो बाबू इनके हर बराबर नहीं है, तो सर्वप्रथम हम इनके हर यानी कि डेनोमिनेटर को इक्वल करते हैं। तो जो सेकंड फ्रैक्शन है उसका हर दो है ना, तो उसका दो लेकर के क्या करेंगे, मतलब उसका जो हर रहेगा उससे ऊपर वाली में ऊपर नीचे गुणा करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये हो जाएगा एक नया फ्रैक्शन। और यही तरीका इसमें भी अपनाएंगे, ऊपर वाली भिन्न का जो हर है यानी तीन, उससे इसमें ऊपर नीचे गुणा करेंगे। ऐसा करने से ये दोनों भिन्न क्या हो जाती है आपस में, इनके हर बराबर हो जाते हैं। अब देखो तो छः छः है। अब एक मिनट आप यहाँ पर सोचो कि दो परिमेय संख्या हमें निकालनी है, तो ये बताओ भैया बाबू कि दो बटा छः और तीन बटा छः, यानी कहने का मतलब मोटा मोटा ये समझो आप कि दो और तीन, क्या इनके बीच में दो संख्याएं लिख सकते हो तुम? नहीं। सीधा सीधा अगर देखें हम एक साधारण इंसान की तरह तो कोई इनके बीच में संख्या नहीं होती है, लेकिन अगर मैथमेटिक्स की दृष्टि से देखें तो इनके बीच में संख्याएं हैं, बहुत सारी हैं। अगर परिमेय संख्या की बात करें तो अनंत है, लाखों करोड़ों हैं। लेकिन कैसे, जरा देखो। एक तो ये तरीका है कि इनके बीच में आप 2.1, 2.2, 2.3, 2.4 ऐसे लिख सकते हो, तब भी केवल नौ संख्या ही लिख पाओगे, अनंत संख्या तो नहीं लिख पाओगे। लेकिन इसका दूसरा जो मेथड है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए आपने पढ़ा होगा समतुल्य भिन्न, अगर नहीं पढ़ा तो कमेंट करके बता देना, मैं आपको बता दूंगा कि व्हाट इज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, उसमें ये लगभग चीज़ें डिस्क्राइब हो जाती हैं। अब हमें क्या करना है प्रिय साथियों, इसमें हमें दो से अगर गुणा कर दें तो आप सोचो ये क्या हो जाएगा चार, और ये कितना हो जाएगा दो तिहाई छः। तो भाई साहब चार और छः के बीच में क्या दो संख्या है? बताओ, चार और छः के बीच में दो संख्या है? नहीं, एक ही है सिंपल तौर पे ना। अगर इसमें हम तीन से गुणा कर दें तो ये तीन दूना छः और ये तीन त्रिका नौ, छः और नौ के बीच में क्या दो संख्या है? सात आठ है तो क्या करोगे, इसमें ऊपर नीचे आप तीन से गुणा करोगे। क्या करोगे भाई, दोनों में तीन से गुणा करोगे तो बाबू आपका ये नौ मिल जाएगा, ये अठारह मिल जाएगा, ये आपका दो तिहाई छः और ये अठारह मिल जाएगा। इस तरह से अब आपको क्या करना है, आपको छः बटा अठारह और नौ बटा अठारह के बीच में दो परिमेय संख्या फाइंड करनी है, ठीक है। चलो अब लिखो, अतः नीचे लिख लेना छः बटा अठारह व नौ बटा अठारह के बीच दो परिमेय संख्याएँ इस प्रकार हैं। इतना लिखने के बाद फिर ये लिखना जो मैं लिख रहा हूँ, ये बीच में जगह छोड़ के छः बटा अठारह और नौ बटा अठारह इसको बाद में लिखना। तो भैया हो इनके बीच में आप सात बटा अठारह लिख सकते हो, आठ बटा अठारह लिख सकते हो। ये सिंपल तौर पे हमें दो ही संख्या निकालनी थी, इसलिए मैंने इसमें तीन से गुणा किया। एक चीज़ और समझ लो, अगर इनके बीच में हमें दस परिमेय संख्या निकालनी है तब आप क्या करोगे, कोई बताएगा? जल्दी कमेंट करके बताओ, फटाफट कमेंट करो, हर एक बच्चा कमेंट करेगा। मैं सारा कमेंट देख पा रहा हूँ लेकिन मैं पढ़ूंगा नहीं नाम अभी, नहीं मैं अभी नहीं पढ़ने वाला हूँ। जल्दी कमेंट करके बताओ मुझे, समझ में आया यस या नो? आया समझ में बोलो, अगर आया तो वाई ई एस यस, नहीं आया तो नो। जल्दी लिखो, सभी लिखेंगे, एक एक बच्चा लिखेगा तभी आगे बताऊंगा। चलो हाँ देख पा रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल वेरी गुड, ठीक है। चलिए वो भी बता देता हूँ, उसके पहले आप स्क्रीन पे आ जाओ पहले एक सेकंड के लिए। आ, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं जो भी आपको दिख रहा है ना भाई, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे आपके वीडियो के ऐसे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है उस पर टच करके सब्सक्राइब करें। बगल में ऐसे एक घंटी का निशान आएगा उस पर भी क्लिक करना और ऊपर ऑल नोटिफिकेशन पर सिलेक्ट करना, जिससे कि आपको सारी फ्री की क्लास मिल सके और आप भी ढाई लाख तीन लाख बच्चों की फैमिली में शामिल हो सकें। चलिए अब हम देखते हैं कि अगर इनके बीच में हमें और संख्याएँ निकालनी हो, मतलब दस संख्याएँ निकालनी हो, तब हम कैसे करेंगे। जरा ध्यान से देखो बच्चों, अगर इनके बीच में हमें दस संख्या निकालनी है, कितनी निकालनी है भाई साहब, दस संख्या निकालनी है बाबू, तब तरीका देखो। देखो एक बार अगर आप मेथड सीख गए ना तो सब कर लोगे, चाहे जितना करना हो जैसे भी। देखो तरीका इसमें यह है आ, कि अगर हम देखें इनके बीच में दस संख्या तो भाई साहब हो ही नहीं रही, हाँ नहीं हो रही ना। अगर हम इनको चार से गुणा करते सोचो तब, अगर इनको चार से गुणा करते तो ये आठ हो जाता और ये बारह हो जाता, तो आठ और बारह के बीच तो दस संख्या होगी नहीं। अगर मैं इनको दस से गुणा करूं तब ये बीस हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा। बीस और तीस के बीच में भी दस संख्या नहीं है, बीस और तीस के बीच में दस संख्या नहीं है, गिन के देख लो। अगर बीस को भी छोड़ दोगे, तीस को भी छोड़ दोगे तो दस संख्या नहीं होगी, सिर्फ नौ संख्या होगी। यानी यहाँ पर ये हमें मिल रहा है, वो क्या मिल रहा है, जो हमारे हर बराबर वाली भिन्न थी वहां तक छोड़ के बाकी हम मिटा देंगे, ठीक है।
बाकी हम मिटा देंगे। हर बराबर हमने यहाँ तक किया था बस, ठीक है। हर बराबर वाला आप प्रक्रिया करोगे, हर एक क्वेश्चन में करोगे। अब ये आपका नया सवाल है, ध्यान देना, आप लोग इसे फिर से लिखना सब कुछ, उसी में नहीं मिटाना। हाँ, हर तो बराबर करेंगे। अब देखो, अगर इस तरह से कहीं कंडीशन बनती है जिनके बीच में पर्याप्त संख्याएं नहीं मिल पाती हैं, जैसे अभी अभी आपने देखा उसमें मैंने दो तीन से गुणा किया, तीन से तो मिल गया, काम बन गया, तो मैंने क्या किया, ज़्यादा से गुणा नहीं किया। अगर दस संख्याएं निकालनी है तो आप क्या करोगे, अब ग्यारह से गुणा करोगे, और ये हर एक सवाल पे अप्लाई होता है। अगर आठ संख्या निकालनी है तो आप ऊपर नीचे नौ से गुणा कर दो, सात निकालनी है तो ऊपर नीचे आठ से गुणा कर दो। लेकिन आपके एनसीईआरटी बुक वाले जो है ना, इनका आंसर मैच नहीं खाता। अगर ये तरीका करते हो सभी सवाल में, तब इनका आंसर हर एक सवाल में नहीं मैच खाता उसमें जिसमें कम से गुणा करने पे काम चल जाए। हाँ, जैसे अभी मैंने आपको करवाया था एक दो सवाल, पिछला वीडियो आप देख लेना, उसमें ऐसा ही बना था संयोग। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, आप उसे जरूर देखना। तो इनमें ऊपर नीचे क्या करेंगे प्यारे साथियों, ग्यारह से गुणा करेंगे बाबू। इनको ग्यारह से गुणा जब तुम करोगे तो क्या हो जाएगा, ये ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, और ये हो जाएगा छियासठ, और ये ग्यारह तीन तैंतीस, और ये छाछठ। इस तरह से आप देखो, अब लिखो अतः एक बटा तीन व एक बटा दो के बीच में दस परिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। अतः एक बटा दो व एक बटा तीन के बीच में दस परिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। लिखने के बाद में आप नीचे वाला ये लिखो जो मैंने लिखा, इनके बीच में दस संख्याएं आप बड़े ही प्यार से लिख सकते हो भाई साहब। ये देखो बाबू, ये ये देखो तेईस बटा छियासठ एक हो गई, चौबीस बटा छियासठ ये दो, ये देखो तीन, देखते जाओ बस, चार, ये पाँच, हाँ ये छः, ये सात, ये आठ, हाँ ये नौ, और ये बत्तीस बटा छियासठ कितना हो गया, दस। बोलो हो गया कि नहीं? इस तरह से आपने दस संख्याएं निकाल लिया। अगर किसी को कोई भी डाउट है, आपके दिल में कोई प्रकार का कंफ्यूजन है, तो आप जरूर बताओ मुझे कमेंट करके। जितने भी बच्चे कमेंट करते हैं, जो चैनल सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके कमेंट करते हैं, लाइक करने का मतलब ये ऊपर वाला अंगूठा वाला निशान दबाना है, ठीक है, उनके सारे सवालों का जवाब दिया जाता है। और एक बात और सुन लो, अगर आपके घर में आपसे बड़े भाई हैं, भैया हैं या भाभी हैं या दीदी हैं, कोई भी जिनको मैथ नहीं आती, अगर वो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और वो मैथ की वजह से उनका कंपटीशन नहीं निकल रहा है, वो बहुत ही परेशान रहते हैं, तो आप उनसे एक बार ज़रूर पूछना। उनको पूरा कंप्लीट बेसिक गणित हम सिखाते हैं मात्र तीस दिन में। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। देखो नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिया गया है। हम उन्हें PVR STUDY apps में प्रीमियम कोर्स देंगे और डेली उनको एक से डेढ़ घंटा पढ़ना पड़ेगा और वो जल्दी से जल्दी सीख जाएंगे। मिलते हैं फिर अगली क्लास में साथियों, जय हिंद। अगर आपका कोई सवाल बच रहा है तो आप कमेंट जरूर करना, अगली क्लास में हम आपका कमेंट जरूर शामिल करेंगे आपका सवाल और उसे हल करवाएंगे। तो चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, जिससे कि आप अगली क्लास में भी जुड़ पाएँ। Thank you.